नमस्कार दोस्तों सिक्ष्या विभाग ने एक आदेश जारी किया है जिसके तहट 10,000 सायक अध्यापकों की समीद्धा भर्ती होने वाली है संपूर्ण जानकर आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ कि क्या सायक जो अध्यापक लिये जाएंगे उनकी योगेता रहने वाली है किस परकार सेलेक्शन होगा संपूर्ण प्रोसेस आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ लेकिन उससे पहले जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि राजस्तान से जुड़ी हर एक वेकैंसी की अपडेट आपको इस चैनल पर प्रोवाइड की जाती है और आगे भी हम प्रोवाइड करते रहेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा तो चलिए शूरू करते हैं आज के इस वीडियो को तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे शिक्स्या विभाग ने किया आदेश जारी अब आरेक्षन से होगी 10,000 साहिक अध्यापकों की समीद्धा बर्ती जैसा कि आपको पहले ही पता होगा तो पद है राजे सरकार के जारी आदेश में कहा गया है कि साहिक अध्यापक लेवल पर्थम के 740 साहिक अध्यापक लेवल दिवित्य में गणीत के 1430 अध्यापक लिए जाएंगे अंग्रेजी के 1430 पुदों पर समीद्धा पर शिक्सकों की बर्ती होगी शिक्सकों को 16900 पर्ती मांदे मिलेगा यानि जो आपके बर्ती किस परकार करवाई जा रही है जो महत्मा गादी अंग्रेजी मेडियम स्कूल है और अन्य स्कूलों के लिए बर्ती होने वाली है यहाँ पर सबसे पहले आप योगिता हैं देख सकते हैं कि जो सविद्दा पर जो अध्यापक लिए जाएंगे उनकी योगिता क्या रहने वाली है तो इचुक अवेर्ती जो भी चुक है अवेर्ती को अंग्रेजी माद्यम में सनात्तक के साथ बीएड डियल्ड और नियून्तम अंकों के साथ रीट लेवल टू की पातरता प्रिक्ष्या उत्तरिन होना आवसक है रीट की पातरता प्रिक्ष्या की वेदता भी समाप्त नहीं हुई हो इन 10,000 शिक्सकों की बरती स्विद्दा के माद्यम से होने वाली है तो ये दोस्तों संपूर्ण अपडेट आपको में जादी किस प्रकार की योगिता रहने वाली है और कितने पदों पर ये शिक्सक भरती हो जाएगी और 9 साल की अवदी में पूरा करने पर इनको लाब भी मिलने वाला है जिस प्रकार जो लाब अन्य शिक्सकों को मिलता है ठीक वही चीजें इनको भी मिलने वाली है तो ये पूरी अपडेट है इस बड़ी अपडेट को सेर जरूर कीजेगा और किसी प्रकार का डाउट है तो कमेंट जरूर कीजेगा उस पर भी वीडियो जल्द ही बन जाएगा तो तरहीं आज के इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद